रविवार 9 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के आगरा में एक विशाल सत्संग का आयुजुन किया गया जिसमें अहजारों की संख्या में लोग माता मंगला और भोले जी महराज को सुनने के लिए पहुँचे थे अध्यात्मिक और सामाजिक संस्था हंस जोती के तत्वादान में आईटी पार्क मैदान शास्ति पुरम में इस सत्संग को रखा गया था और अभी अपनी कारिक भी था ज़िए पिर भी एक संसरी प्यास को रोगी है वो प्यास भी हमारे घीवत को चाहती है आपने सुर्का उपर शायद हम दिन्ली से आया है तो बर्वत करते करते कर दिन्ली पहुँचे उसके बादे नहां आए सत्संग में प्रदेश भर से पहुँचे हजारों श्रधालों और संत महात्माओं ने भोले जी महराज यों माताश्री मंगला के सार गर्भित परवचनों को सुना इस मौके पर भजन गायकों के द्वारा सत्संग ज्यान और गुरू बहिमाद से जुड़े भजन भी प्रसूत किये गए दहन्स फाउंडेशन के प्रणा श्रोध परमपूज्य श्री भोले जी महराज एवं माताश्री मंगला जी ने समारों में उपस्तित श्रधालों भग्तों को संबोधित करते वे कहां कि जब-जब समाज में ज्यानता, अधर्म, अन्याय तदा अत्याचार बढ़ने लगते हैं तब तक धरा धाम पर संत महापुरुशों का प्रकटी करण होता है जो मनुश्य को अच्छे मार्क पर चलने के लिए ज्यान प्रदान करते हैं सत्संग में पहुँचे भग्त मी सत्संग को सुनकर आनन्द मैं हो गए ब्यूरो रिपोर्ट संबाथ 305